राजस्थान के छह जिलों में जिला प्रमुख व प्रधान के चुनाव संपन्न हो चुके हैं। कार्यकर्ताओं के द्वारा अपने प्रधान और जिला प्रमुख का जगह जगह स्वागत किया जा रहा है। तो वहीं अब इनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आखिर क्षेत्र की समस्या क्या है और क्या कुछ नया बदलाव क्षेत्र में किया जा सकता है। इसको लेकर marudhar bulletin की टीम पहुँची है जनता के मुखिया के बीच और की है उनसे सीधी बात। देखिए खास बातचीत।
नमस्कार, आप देख रहे हैं marudhar bulletin. राजस्थान के छह जिलों में चुनाव होने के बाद में जिला परिषद से प्रमुख और डायरेक्टरों से प्रधान बनने के बाद में सभी मुखियाओं ने अपने क्षेत्र में अब दौरे करने भी शुरू कर दिए हैं। आपको बता दें, जयपुर की स्थिति आपको साफ कर दें कि जयपुर ज़िले से हमारे साथ मौजूद है नवसर्जित जिला प्रमुख रमा देवी चोपड़ा। इन्होंने यहाँ से जो है वो जनता का विश्वास जीता है, पार्टी का विश्वास जीता है और जनता के इस विश्वास पर खरी उतरकर जिला प्रमुख बनी है। इससे पहले इन्होंने कांग्रेस पार्टी से चुनाव लड़ा था, लेकिन कहीं न कहीं क्या स्थितियां ऐसी बनी कि इनको भाजपा में जा जाकर जो है वो कमान संभालनी पड़ी। क्या उस समय के हालात रहे, सभी बातों पे हम चर्चा करेंगे और इनके जो कार्यकर्ता आप देख सकते हैं वो हमारे साथ मौजूद है और हम आज इनसे बात करेंगे। करीब 22 पंचायत समितियों के साथ 600 ग्राम पंचायतों का नेतृत्व रमा देवी चोपड़ा को इन पाँच सालों में करना पड़ेगा। किस प्रकार विकास की गति रहेगी और क्या यहाँ की समस्याओं का समाधान होगा। तो प्रमुख साहब, स्वागत है चैनल में।
Thank you. देखिए, इसमें जो भी पंचायत समिति है वैसे होंगे, उनका पहले हम उसका वो करेंगे, उसमें अलग अलग कमेटी बना के उसके विकास का जो भी कार्य होगा उसकी निरंतर से साथ में बैठ के और उसका विकास के कार्य में विचार करेंगे और उसी पे स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे।
प्रमुख साहब, कई चुनाव आपने लड़े, कई यहाँ की यहाँ के दौर आपने देखे, कांग्रेस पार्टी में सक्रिय भूमिका रही, लेकिन किस प्रकार का ये माहौल बना कि जिला प्रमुख तो आप बने लेकिन जयपुर की इस राजनीति में एक भौचाल ला दिया आपने।
देखिए, वो तो एक ही विकास के लिए काम करना था और विकास के लिए ही हम आगे बढ़े हैं और इसीलिए हमने ये लिया, क्योंकि हमें जिस पार्टी में हम काम कर रहे थे उस पार्टी ने ना हमें पूछा गया चुनाव होने के बाद, ना कि कोई मीटिंग ली गई, और जब कोई बात ही नहीं करना चाहता तो फिर क्या करते।
प्रमुख साहब, अगर विपक्ष की दलों की बात करें तो उनका आप पर आरोप लगाया जा रहा है, लेकिन पक्ष के लोगों की बात करें तो एक अफसर की बात कही जा रही है। आप किस नज़र से देखते हैं इस चुनाव को?
देखिए, मैं तो एक इस चुनाव को ऐसे एक विकास के लिए है ना, ये किसी कार्य या किसी चीज़ की शैली में नहीं आता। मैं एक विकास के लिए आई हूँ और विकास ही कराऊंगी।
अब जनता ने आपको चुना है, प्रधान की प्रमुख की सीट पर आप पहुंच चुके हो, तो करीब 22 पंचायत समितियों का आपको नेतृत्व करना है और इस पूरे जयपुर ज़िले की अगर स्थिति की बात करें तो कौन कौन सी स्थितियां आपके सामने आई है, क्या बड़ी समस्या हैं जिनका पाँच सालों में आप निवारण करेंगे?
देखो, इसमें पंचायत समितियों में सभी में है, जैसे लाइट का, पानी का और कई जगह स्कूल्स, ऐसी महिलाओं को आगे लाना, कई ऐसे हैं जिनमें हमें काफ़ी गहराई से काम करना पड़ेगा।
प्रमुख साहब, अगर बात करें भाजपा से इस समय आप प्रमुख पद पर विराजमान हो और राजस्थान में कांग्रेस सरकार है, चर्चाओं का जो जो शोर है वो इसमें ये भी नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं जो है वो कई बाधाओं का सामना करना पड़ेगा आपको, क्योंकि विपक्ष में आप बैठे हो इस समय, किस प्रकार की स्थितियाँ होगी?
देखिए, अगर बाधाएं आएंगी तो हम डट के मुकाबला भी करेंगे और विकास के लिए करेंगे और उसी में आगे बढ़ेंगे।
प्रमुख साहब, आप बात करते हैं भ्रष्टाचार की और कमीशन वेस की। अगर बात करें तो जो सरकार की योजनाएं होती है वो कहीं ना कहीं जिला परिषद में ही दम तोड़ देती है, धरातल तक नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि ग्राम पंचायतों में हम देखते हैं लगातार जो भ्रष्टाचार की भेंट है वो पंचायतें चढ़ जाती है। आप जो कि आपका इसका नेतृत्व कर रहे हो, किस प्रकार भ्रष्टाचार का आप खात्मा करोगे, क्या कहोगे इसको लेकर?
देखिए, इसमें भ्रष्टाचार के लिए हम जब भी कोई चीज़ करेंगे उसका पहले निरीक्षण करेंगे या वहाँ तक पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है, इसका भी पूरा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि जो बीच में जो भी हो कड़ी उसको मजबूती से आगे तक बढ़ाएं और विकास आगे तक पहुँचे।
बिल्कुल। तो रमा देवी चोपड़ा से हमने बात की है, जो यहाँ से जिला प्रमुख चुने हैं, इनके प्रतिनिधि के रूप में मोतीराम जी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे भी हम जानेंगे कि क्या इनके आगे का है जो रूपरेखा रहेगी। तो चैनल में सर स्वागत है आपका।
नमस्कार सर, thank you.
Motiram जी, यही पूछना चाहूँगा आपसे क्वेश्चन कि जैसे अभी कांग्रेस के अंदर कई विधायकों, ये सोलंकी जी पे भी गाज गिरी है, गो, विधायक गोविंदराम मेघवाल का भी आरोप लगाना है कि खरीद फरोख्त हुई है, कई ऐसे जो है इसमें मोड़ आए हैं, क्या स्पष्ट करिए क्या कहना?
सर ये सब तरह निराधार बातें हैं। देखो, मैं ऐसा कार्य करता हूँ, यूथ कांग्रेस से पहले झोटवाड़ा का अध्यक्ष बना हूँ, मैडम लोकसभा की उपाध्यक्ष बनी है और प्रभार क्षेत्र रहा है इनके पास पांच असेंबली, पांच असेंबलियों की रिपोर्ट हमारे पास लिखित में देखोगे ना, जिस प्रकार कार्यकर्ताओं आगे बढ़ा और हर क्षेत्र में जाके, हर विधानसभा में जाके मैडम ने हमने जो मेहनत की है उसका आप किसी भी कार्यकर्ता से जाके, आप यूथ कांग्रेस से किसी भी आम आदमी से पूछिए, हमने जो मेहनत की है पार्टी के लिए बहुत अच्छी मेहनत की थी, लेकिन हमारी हर मेहनत को, हमारे हर परिश्रम को दबाया जा रहा था, कोई बाहर लाने की बात नहीं की जाती थी।
अच्छा।
और जब भी कोई चुनाव लड़ते तो हमारी ही ऊपर की लीडरशिप हमारे को चुनाव हराने के लिए बार सामने आती थी। और ये निराधार, सब तरह से आरोप निराधार है, किसी को कोई वो नहीं है। जनता के विकास के लिए और हमारा खुद का निर्णय था ये कि हम हमारे को बीस साल से दबाया जा रहा था, हमने इसे निर्णय लेके और यहाँ पर बीजेपी ज्वाइन की।
नहीं तो इसमें जैसे आप चुनाव जीते, चुनाव जीतने के बाद में आला कमान तो जा, जो आला कमान था उसकी क्या भूमिका रही? क्या उन्होंने भी आपको नहीं परखा, उन्होंने भी आपको जो है महत्व नहीं दिया कि इसके लिए आप कहीं ऐसी स्थितियां ना हो जाए?
बिल्कुल, हमने यहाँ पर अपने प्रदेश डोटासरा जी पास गए, हमारा बायोडाटा दिया और उनसे बात भी की कि एक बार आप कम से कम बैठ के हमारे से बातचीत कीजिए कि स्थिति क्या है, क्या मेंबर है, किसको बनाना चाहते हैं, इनकी मन की बात सुन लिए, एक बार बात सुन लिए, जो भी आला का निर्णय हो उसके साथ रहे। उन्होंने बात ही हमारी नहीं सुनी।
तो मोतीराम जी, अब आपकी धर्मपत्नी जी तो जिला प्रमुख बन चुके हैं, जनता ने उन्हें प्यार दिया है, जनता ने बड़ा सहयोग दिया है। अब एक भाजपा पार्टी से आप बिलोंग कर रहे हो, तो क्या यहाँ की इस जिले की क्या बड़ी समस्याएं रहेगी जिनका आप निदान कराओगे?
देखो, सबसे बड़ी जहाँ मैं जाता हूँ झोटवाड़ा से सबसे बड़ी समस्या है यहाँ कालक बांध के पानी की।
अच्छा सर,
को कालक बांध से संबंधित हम जिस जिस पार्टी ज्वाइन किया है, सेंटर में गवर्नमेंट है, तो पानी की जो समस्या है सबसे बड़ी समस्या है, उसका निवारण और साथ साथ में अन्य अपने क्षेत्र है, पूरा कंप्लीट पूरा जयपुर जिला है, तो पानी की जहाँ समस्या है सबसे बड़ी, चाहे पीने के पानी बिसलपुर की हो, चाहे लाइट की व्यवस्था हो, चाहे रोडों की रोडों की स्थिति देखिए आप, यहाँ फागी के आसपास जाके देखिए कि स्थिति इतनी ख़राब है आप सोच नहीं सकते, दयनीय स्थिति है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो सभी विकास करें, रोड, पानी, बिजली सभी व्यवस्था करने के लिए हम तत्पर रहेंगे और विकास की बात करें और विकास करेंगे।
तो इनके कार्यकर्ता भी हमारे साथ मौजूद है। मैडम, क्या उम्मीद रखते हो आप रमा देवी चोपड़ा से? राज, राजस्थान के अंदर जो जयपुर जिला एक जयपुर की एक राजधानी है जय राजस्थान की, लेकिन कहीं ना कहीं अगर विकास की बात करें तो दिए तले अंधेरे वाली बात है। इसके आसपास जो इलाका है वो बिल्कुल जो विकास की दृष्टि से पिछड़ा हुआ है।
अ, मैं बिल्कुल अ, बोलती हूँ कि मैं शिल्पी सैनी ओबीसी महिला मोर्चा अध्यक्ष हूँ और बिल्कुल मैं रमा चोपड़ा मैम का समर्थन करती हूँ और सर का भी समर्थन करती हूँ जो विकास की गति को आगे बढ़ाना चाहता है। और सबसे बड़ी बात जो मैम ने कही कि मैं महिलाओं को आगे लाना चाहती हूँ। महिलाएं कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि प्रतिभाएं, जो सर ने बोला कि प्रतिभाएं दब जाती है, तो हमें उन प्रतिभाओं को दबाना नहीं है, हमें उनको आगे लाना है। हमें परिवारवाद जो अभी चल रहा है हर जगह, हाँ, मैं बोलना चाहती हूँ कि जितने भी कई प्रतिभाएं जो जो महिलाएं हैं वो घर से नहीं निकल पा रही है, जो आगे नहीं बढ़ पा रही है, आ, उनको आगे लाने का काम जैसे मैम ने किया, तो मैं इसका समर्थन करती हूँ।
बिल्कुल,
मैम मैम के बिल्कुल साथ हूँ इस कार्य में और उनका सहयोग करूँगी। दूसरा, मैम ने और सर ने जो मिलके विकास की गति के लिए बोला कि पानी की समस्या, बिजली, रोड, और ये आ, सच में इधर बहुत समस्याएं हैं और ये आगे आना चाहिए। बिल्कुल ये आ, जो कह रहे हैं कि हम करेंगे, तो मैं बिल्कुल समर्थन करती हूँ। ये पक्का अपना रखेंगे और हमारा मान सम्मान रखेंगे और करेंगे इस कार्य को।
शुक्रिया मैडम। सर, जो इन्होंने बड़ा फैसला लिया कांग्रेस से पाला बदलकर भाजपा में प्रमुख की जो सीट पर ये विराजमान हुए, तो क्या इसका विकास पर कितना फर्क पड़ेगा?
सर, विकास पे फ़र्क तो नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि जो जुझारू नेता होता है वो सबको साथ लेके चलता है। और आज की तारीख में जैसा कि हम चोपड़ा जी को भी जानते हैं, रमा मैम को भी जानते हैं कि ये इस तरह के इंसान हैं कि हक के लिए और अपनी जनता के लिए किसी भी हद तक आगे लड़ने को तैयार रहते हैं। और इसी लड़ाई को हम लोग एज ए ओबीसी मोर्चा, पूरा राजस्थान की टीम आई है।
बिल्कुल।
मैं खुद ओबीसी मोर्चा के यूथ प्रदेश अध्यक्ष हूँ। इनका कंधे से कंधा मिला के साथ देने आए हैं। आप लोगों को जहाँ पर भी हमारी जरूरत पड़ेगी हम तहे दिल से 24 घंटे इनके साथ खड़े रहेंगे।
क्या लगता है जयपुर जिले के विकास में कहाँ तक खरे उतर पाएंगे, जो वादे किए जनता से उन पर ये पूरा रहेंगे?
नमस्कार जी, मैं शेर सिंह यादव ओबीसी मोर्चा का, कर्मचारी मोर्चा का उपाध्यक्ष हूँ। और जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, मैं राजनीतिक रूप से कोई टिप्पणी करने में सक्षम नहीं हूँ क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हूँ।
हाँ जी, बिल्कुल।
और मैं तो सिर्फ महासभा का उत्तरदायित्व तो इनसे पूर्ण करवाने के लिए, आग्रह करने के लिए आया हूँ। और मुझे यकीन है कि व्यक्तिगत रूप से मैं इनको जानता हूँ कि ये विकास के तौर पर इस क्षेत्र को दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति देंगे। साथ ही हम अपेक्षा करते हैं कि ओबीसी की जाति आधारित गणना के लिए भी ये अपनी आवाज़ सेंटर तक पहुंचाएंगे।
बिल्कुल।
Thank
आप क्या उम्मीद रखते हो सर इनसे?
मैं तो ये उम्मीद रखता हूँ सब निश्चित रूप से युवा टीम है, युवा टीम प्रदेश को भी जिले को भी निश्चित रूप से आगे बढ़ाने का कार्य करेगा। धर्मपाल यादव, मैं अपने प्रदेश महामंत्री हूँ पेंशनर मंच का। हमारी यही आशा है कि युवा टीम हमारे राज्य के लिए, हमारे ज़िले के लिए, लोगों के लिए अच्छे से अच्छा कार्य करे। हमारी शुभकामनाएं इनके साथ हैं।
एक युवा होने के नाते मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि इस बार जयपुर की इस विकास की गति में कितना परिवर्तन आएगा, जिस प्रकार से जो राजनीतिक माहौल चल रहा है?
नमस्कार, मेरा नाम अशोक कुमार कुमावत, जोटवाड़ा विधानसभा अध्यक्ष के रूप में जुड़ा हूँ मैं ओबीसी महासभा से। और मैं सर्वप्रथम मैम और सर का यानी कि धन्यवाद और यानी कि आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्हें यानी इत, इतनी बड़ी उपाधि मिली है। और मैं यानी कि इनका thanks हूँ कि इन, इन्होंने इतनी अच्छी सोच और यानी कि विकास के रूप में यानी कि सोचा और लोगों की मूलभूत जो सुविधाएं हैं उनके बारे में सोचा। और मैम ने बहुत ही अच्छा, अच्छा कहा कि महिलाओं को आगे आना चाहिए। आज यानी हम लोग सोचते हैं कि ओबीसी वर्ग या फिर किसी भी वर्ग की महिलाएं हमेशा पिछड़ी रहती है या फिर यानी उनको घरों से नहीं निकलने दिया जाता, बट ये गलत है क्योंकि आज महिलाएं भी काफ़ी कुछ कर रही है और अगर यानी उनको मौका दिया जाए तो वो बहुत कुछ कर सकती है। धन्यवाद।
शुक्रिया। प्रमुख साहब, बात महिलाओं की आई है तो हमने भी पंचायतों में इसमें सर्वे किया है, पंचायतों में लगातार जा रहे हैं, तो महिलाओं की बहुत सी समस्या हमारे सामने आ रही है। अगर शिक्षा की बात करें तो बालिका शिक्षाओं की भी समस्या सामने आ रही है और एक सबसे बड़ी समस्या जो है नशे की प्रवृत्ति। आज नशा पुरुष करता है लेकिन खामियाजा जो है वो महिला को भुगतना पड़ता है। क्या कहेंगे इनको लेकर, आपकी क्या प्रतिक्रिया?
देखो, एक तो शिक्षा के प्रति तो ये है कि जैसे लड़कियों को स्कूल जैसे ट्वेल्थ तक नहीं होते तो वहाँ ट्वेल्थ तक या कॉलेज तक नहीं पहुँच पाती हैं तो फिर वहीं रह जाती हैं वो। एक तो उसका रहेगा और एक नशा मुक्ति का ये रहेगा कि वे एक संगठन तैयार करके महिलाओं का इस पे वो जो भी बात करके आगे से आगे उसको तैयार करेंगे और आगे नशा मुक्ति में भी काफ़ी उनको साथ लेके चलेंगे तभी, क्योंकि एक साथ महिला होंगे साथ देंगे तो ज़रूर कामयाब होंगे।
अब अंत में मैडम, आपकी इस पूरे जयपुर जिले की जनता को, इस राजस्थान की जनता को, आपके वोटर्स, सपोर्टर्स और शुभचिंतकों को क्या संदेश देना चाहोगी? जो जीत का श्रेय है वो किसे दोगी?
मैं जीत का श्रेय तो मेरी जनता को ही देना चाहूँगी कि उनके आशीर्वाद से ही मैं यहाँ तक पहुँची हूँ और हमेशा उनकी सेवा में तट पे खड़ी रहूँगी।
शुक्रिया। तो आप देख सकते हैं ये थे आज हमारे साथ खास मुलाकात में रमा देवी चोपड़ा, जिसे यहाँ की जनता ने जयपुर जिले की कमान सौंपी है, यहाँ का मुख्य चुनाव है। हालांकि चुनाव में कई उतार चढ़ाव आए, कई उथल पुथल हुए, लेकिन यहाँ की जनता ने इनको सपा-, इनको यहाँ से स्वीकार किया है। आप देख सकते हैं जो इनके कार्यकर्ता यहाँ पर खड़े हैं, प्रदेश मोर्चा से, ओबीसी मोर्चा से, व बड़े-बड़े संगठनों के जो पदाधिकारी यहाँ पर मौजूद है, इन्होंने भी ये भरोसा जिताया, जिताया है कि जो भी समस्या रहेगी उसका बिल्कुल समाधान किया जाएगा। स्पेशली रमा देवी चोपड़ा ने कहा है कि महिला होने के नाते महिलाओं की हर समस्या को दूर किया जाएगा। वह जो भी यहाँ की समस्या होगी, जो भी जनता मेरे पास समस्या लेके आएगी, उसका समाधान ग्राउंड पर जाकर किया जाएगा। तो लगातार हम भी पाँच साल की इस राजनीति में जुड़े रहेंगे। देखते रहे marudhar bulletin.